इस वीडियो में हम आपको flowating points related double precision यानि कि double precision arithmetic के बारे में बताने जा रहे हैं तो जो double precision arithmetic होता है वो इस्तमाल करता है 64 bits जो आपका double precision arithmetic होता है flowating point का वो ही इस्तमाल करता है 64 bits इसका इस्तमाल इसलिए किया जाता है ताकि reduce किया जा सके chances of under flow और overflow इन दोनों chances को reduce करने के लिए या फिर कम करने के लिए 64 bit double precision arithmetic का इस्तमाल किया जाता है जो आपका 64 bit का double precision arithmetic होता है आईए सबसे पहले हम उसके bit number size और field name के बारे में बात करते हैं तो जो आपका bit number 0 to 51 0 से लेकि 51 तक का bit number होता है उसका total size होता है 52 bits 52 bits होता है और इसमें जो field name होता है वो होता है mantisa mantisa याने की m इसके बाद इसमें आता है आपका bit number 52 से लेके 62 तो इसका bit size होता है वो होता है 11 bits और इसमें जो field name होता है वो होता है exponent याने की e इसके बाद 62 के बाद जो next bit number होता है वो होता है 63 जिसका size होता है 1 bit और इसका field name होता है s s याने की sign जो आपका double procedure arithmetic होता है उसका range होता है 10 की power minus 308 से लेके 10 की power 308 यहाँ पर जो 10 की power minus 308 होता है वो आपके positive और negative में हो सकता है इससे पहले जो हमने पढ़ा था आपका 32 bit का single precision arithmetic और अभी जो हमने पढ़ा वो है 64 bit का double precision arithmetic इन दोनों को कहा जाता है इन दोनों को एक standard नाम दिया गया है जिसे कहा जाता है IEEE IEEE 754 754 flowating point standard यह इनको नाम दिया गया है यहां पर आपको यह बात ध्यान रखनी चाहिए कि mantisa हमेशा किस form में होगा one point one point x x x x इस तरीके की क्या होगा normalized form में होगा इसलिए आपको जो शुरुवात में leading one है उसको represent करने की जरुवत नहीं है इसलिए हम effectively यह कर सकते हैं कि जो आपका single precision है जो क्या है आपका single precision है उसमें mantisa की जो value होगी वो कैसे निकाले जाएगी one bit plus twenty three bits single precision के लिए अब हम बात करते हैं कि double precision के लिए double precision के लिए mantisa की value क्या होगी तो double precision के लिए mantisa की जो value हम लेंगे वो होगी one bit plus fifty two bits तो यह तो हो क्या rule जैसे कि आप जानते हैं मालेज हमारे पास है zero तो और यह suppose value क्या है zero point zero है तो जैसे कि आप इसमें जानते हैं कि कोई भी leading one नहीं है तो इसे दूसरे un number से अलग करने के लिए हमारे पास एक reserved bit pattern होता है सारे zeros के लिए ताकि exponent के लिए hardware उसको अलग से attach न करे leading one को इसलिए तो इसलिए zero point zero यदि हम equal करें तो वह हो जाएगा zero, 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 zero and so on करते-करते zero यह same रहेगा अब इसके अलगा जो भी others number रहेंगे others number के लिए कैसे होगा minus one की power s into one plus mantissa m into two की power e यह होगा others number के लिए इसके बाद यदि हम जो हमारे पास number था mantissa bits का m वाला तो उसको left to right हम गीरेंगे तो क्या हो जाएगा m1 m2 और m3 हो सकता है तो mantissa को यह दिया आपको पूरा calculate करना है m को capital m को तो उसके लिए आपको इन तीनों की value की ज़र्वत पढ़ेगी m1, m2, m3 तो उसको आप कैसे लेंगे mantissa m equal m1 into two की power minus one plus m2 into two two की power minus two plus m3 m3 में क्या into होगा two की power minus three इस तरीके से so on जो आपको formula आगे बढ़ता जाएगा तो यहां पर आपको यह ध्यान रखना है कि जो आपका negative exponent है जो आपका negative exponents है उसमें problems हो सकता है comparison इसमें जैसे माली जे हमारे पास हम क्या ले रहे एक example ले रहे माली जे हमारे पास है टूस का अब्लिमेंट के साथ हम क्या ले रहे एक example ले रहे तो हमारे पास suppose value है one point zero into two की power minus one यह हमारे पास value है तो इसका जो sign value होगी वह होगी आपकी zero तो यह दि आप इसका exponent calculate करने चाहें exponent तो इसका exponent क्या होगा one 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 यह होगा आपका इसका exponent और इसी की यह दि हम मैंटी सा की बात करें तो इसका जो आपका मैंटी सा होगा वह कुछ इसकी value कुछ इस तरीके से होगी zero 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 इसमें total आपके seven zeros होंगे इसके अलावा continuously तीन बार आपके seven zeros आएंगे यह कितने बार आएंगे three times ठीक है अब यदि हम एक और दूसरे नंबर की बात करें जो हमने फर्स नंबर लिया था वह लिया था one point zero to two की पावर minus one यदि हम फिर से एक different number ले रहें जो होगा one point zero into two की पावर plus one यह माली जह हम नंबर ले रहे हैं तो इसका sign भी होगा zero अब इसकी जो exponent value होगी वह होगी exponent यानए e की value जो होगी zero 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 one यह होगी इसकी exponent value और इसी की यदि हम फिर से मैंटिसा value की बात करें तो उसकी जो मैंटिसा value होगी वह बिल्कुल सेम होगी जैसा हमने पिछले number one point zero to two की पावर minus one में देखा था तो यहां पर क्या हो रहा है इस representation की साथ आप यहां देख सकते हैं कि जो आपका first exponent है जो आपका first exponent है उससे आपको यह पता चलता है कि large binary number है जिससे क्या हो रहा है direct comparison difficult हो जा रहा है तो इस चीज को avoid करने के लिए हम क्या use कर सकते हैं हम use कर सकते हैं biased notification sorry biased इस चीज को avoid करने हम use कर सकते हैं biased notation तो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे biased notation के बारे में इस वीडियो में बस इतना इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें हमाई चैनल को जो सब्सक्राइब परें थैंक्यू कर दो कर दो कर दो